नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Word का Break Option सीखने वाले हैं। यह MS Word का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। यदि आप MS Word में कोई डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं, कोई फाइल तैयार कर रहे हैं, तो उस डॉक्यूमेंट में जो भी पेजेस आपने बनाए हैं उन सभी पेजेस को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करने के लिए Break Option का यूज किया जाता है। साथ ही साथ आपकी फाइल में, आपके डॉक्यूमेंट में जो आप टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं, टेक्स्ट यूज कर रहे हैं, उस टेक्स्ट को भी आप प्रॉपरली ऑर्गेनाइज कर सकते हैं Break Option के माध्यम से। और MS Word में Break Option दो प्रकार से यूज किया जाता है, एक होता है page break, एक होता है section break. तो पहले हम यह देखते हैं कि Break Option क्या होता है, उसके बाद हम समझते हैं कि page break क्या होता है और section break क्या होता है। Break Option के माध्यम से MS Word डॉक्यूमेंट में पेजेस को ऑर्गेनाइज्ड किया जा सकता है। यदि आप अपने डॉक्यूमेंट में यूज होने वाले सभी पेजेस को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड करना चाहते हो, प्रॉपरली जमाना चाहते हो, तो आप यूज कर सकते हो Break Option का। और डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट फ्लो को कंट्रोल किया जा सकता है। आपके डॉक्यूमेंट में जो पेजेस हैं उनको आप प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड कर सकते हैं, जमा सकते हैं, और साथ ही साथ डॉक्यूमेंट में जो टेक्स्ट यूज हो रहा है उसके फ्लो को भी कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब कितना टेक्स्ट किस पेज पर हमें दिखाना है, कितना टेक्स्ट किस एरिया में हमें यूज करना है, वह भी आप Break Option के द्वारा कंट्रोल कर सकते हैं। तो Break Option हमारे डॉक्यूमेंट में यूज होने वाले सभी पेजेस को कंट्रोल करने की सुविधा देता है। साथ ही साथ पेजेस पर टाइप होने वाले टेक्स्ट को कंट्रोल करने की सुविधा भी हमें प्रदान करता है। जो Break Option है वह MS Word में दो प्रकार से यूज किया जाता है, टू टाइप से यूज किया जाता है। Break Option को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक कैटेगरी होती है page break की कैटेगरी, एक होती है section break की कैटेगरी। Page break और section break. Page break में तीन प्रकार के ऑप्शन होते हैं, page, कॉलम और टेक्स्ट रैपिंग। मतलब आप एक page को break कर सकते हैं, एक कॉलम को break कर सकते हैं और एक लाइन को break कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने टेक्स्ट की रैपिंग भी कर सकते हैं। जबकि जो section break है यह चार प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट पेज पर नया सेक्शन बनाना है, कंटिन्यूअस पेज पर सेक्शन बनाना है, इवन पेज पर सेक्शन बनाना है या ऑड पेज पर सेक्शन बनाना है। यह section break एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है MS Word का। यदि आप अपनी फाइल में अलग-अलग बॉर्डर देना चाहते हैं, page बॉर्डर, आप अपनी फाइल में अलग-अलग हेडर फुटर यूज करना चाहते हैं, आप अपनी फाइल में अलग-अलग पेज पर वाटरमार्क यूज करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको अपनी फाइल में सेक्शन क्रिएट करने होते हैं। यदि आप अपनी फाइल में अलग-अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग, अलग-अलग प्रकार की पेज बॉर्डर, अलग-अलग प्रकार के हेडर फुटर सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अपने पेज में सेक्शन क्रिएट करने होते हैं। तो आज हम जो ब्रेक ऑप्शन सीख रहे हैं इसमें हमें दो प्रकार के ब्रेक सीखने मिलने वाले हैं। एक होगा page break जो कि तीन प्रकार के होते हैं, एक होगा सेक्शन ब्रेक जो कि चार प्रकार के होते हैं। सेक्शन ब्रेक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी फाइल में अलग-अलग सेक्शन क्रिएट कर देगा, जिससे आप अपनी फाइल पर अलग-अलग स्टाइल भी यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने ब्रेक ऑप्शन का इंट्रोडक्शन समझा। ब्रेक ऑप्शन क्या करता है, हमारे डॉक्यूमेंट में, हमारी फाइल में यूज होने वाले पेजेस को कंट्रोल करने की सर्विस देता है। साथ ही साथ पेज पर जो टेक्स्ट टाइप किया है उसको भी हम अपने अनुसार कंट्रोल कर सकते हैं। और ब्रेक ऑप्शन दो प्रकार का होता है, एक होता है page break जो कि तीन प्रकार के होते हैं, page, कॉलम और टेक्स्ट रैपिंग। दूसरा होता है सेक्शन ब्रेक जो कि चार प्रकार के सेक्शन ब्रेक कर सकते हैं, नेक्स्ट पेज पर सेक्शन, कंटिन्यूअस पेज पर सेक्शन, इवन पेज पर सेक्शन और ऑड पेज पर सेक्शन। यदि आप अपनी फाइल में अलग-अलग स्टाइल यूज करना चाहते हैं तो आपको सेक्शन ऑप्शन का यूज करना होता है। तो अभी हमने सभी ऑप्शन को थ्योरिकली समझा। अब चलते हैं MS Word की विंडो पर और सभी प्रकार के ब्रेक को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। तो अब हम अपने MS Word software में आ गए हैं, जहां पर हम सभी प्रकार के ब्रेक ऑप्शन को यूज करके देखने वाले हैं। MS Word के जो भी ब्रेक ऑप्शन हैं वह सभी आपको लेआउट टैब में प्राप्त होते हैं। लेआउट टैब में, लेआउट टैब में आपको एक ऑप्शन दिया जाता है ब्रेक्स, और जब आप इस ब्रेक्स ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर दो प्रकार के ब्रेक होते हैं, एक होता है पेज ब्रेक्स, एक होता है सेक्शन ब्रेक्स। page break और सेक्शन ब्रेक। यदि आप MS Word में page break या सेक्शन ब्रेक का यूज करना चाहते हैं तो पहले आपको लेआउट टैब को सिलेक्ट करना होता है। लेआउट टैब में हमें एक ऑप्शन दिया जाता है ब्रेक्स, और ब्रेक्स में दो ऑप्शन होते हैं, पेज ब्रेक्स और सेक्शन ब्रेक। आप देख सकते हैं पेज ब्रेक के अंदर तीन ऑप्शन आ रहे हैं, पेज, कॉलम और टेक्स्ट रैपिंग। इसी प्रकार से सेक्शन ब्रेक में चार ऑप्शन आ रहे हैं, next page, continuous page, even page और ऑड पेज। पहले हम पेज ब्रेक को समझने वाले हैं और पेज ब्रेक में भी पहला ऑप्शन होता है पेज। यदि आप अपने एक पेज को ब्रेक करना चाहते हो तो आप यूज कर सकते हो पेज ब्रेक में पेज ऑप्शन का। पेज ब्रेक में पेज मतलब आपकी एक पेज की इंफॉर्मेशन को यदि आप दो पेज में डिवाइड करना चाहते हो, ब्रेक करने का मतलब क्या होता है, तोड़ देना, बांट देना। तो यदि आप एक पेज की इंफॉर्मेशन को एक से ज्यादा पेज में डिवाइड करना चाहते हो, बांटना चाहते हो, तो आप यूज कर सकते हो पेज ब्रेक ऑप्शन का। फॉर एग्जाम्पल यहां पर हमने पांच पैराग्राफ को टाइप किया है। अभी हमारी फाइल में एक पेज है, और हम पहले पेज पर ही हैं। हमारे पहले पेज पर पांच पैराग्राफ टाइप हैं। यदि हम चाहते हैं पैराग्राफ नंबर थ्री से हमारा टेक्स्ट नेक्स्ट पेज पर ट्रांसफर हो जाए तो हम उसके लिए page break ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। तो हमने पहले कर्सर को थर्ड पैराग्राफ की स्टार्टिंग में रखा, हम लेआउट टैब में गए, ब्रेक्स ऑप्शन में गए और यहां से हमने सेलेक्ट किया page break में page ऑप्शन को। आप देख सकते हैं जहां पर हमारा कर्सर सेट था उस लाइन से हमारा टेक्स्ट सेकंड पेज पर ट्रांसफर हो गया है। मतलब हमने फर्स्ट पेज को break किया और फर्स्ट पेज की कुछ इंफॉर्मेशन को सेकंड पेज पर ट्रांसफर कर दिया। यह होता है page break. Page break मतलब एक पेज को break करना और पेज की कुछ इंफॉर्मेशन को सेकंड पेज पर ट्रांसफर कर देना। आपका कर्सर जिस लाइन पर, जिस टेक्स्ट पर होगा, वहां से आपका टेक्स्ट नेक्स्ट पेज पर ट्रांसफर, नेक्स्ट पेज पर break हो जाएगा। यह होता है page break. इस page break ऑप्शन को आप शॉर्टकट की के माध्यम से भी उपयोग कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एंटर। आपको कीबोर्ड से कंट्रोल की को प्रेस करना है और एंटर की को प्रेस कर देना है, तो आप page break ऑप्शन को शॉर्टकट की के माध्यम से भी एक्सेस कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एंटर। तो page break ऑप्शन का मतलब क्या है? एक पेज की इंफॉर्मेशन को break करके दो पेज पर या तीन पेज पर ट्रांसफर करना। अब यदि हम सेकंड पेज पर इस लास्ट पैराग्राफ पर अपने कर्सर को सेट करते हैं और हम फिर से एक बार page break को यूज करते हैं, तो आप देख सकते हैं हमने जहां पर कर्सर को सेट किया था वहां से हमारा टेक्स्ट थर्ड पेज पर break हो गया है, ट्रांसफर हो गया है। तो यह होता है page break ऑप्शन, जो कि आपके एक पेज की इंफॉर्मेशन को page break करके मल्टीपल पेजेस पर ट्रांसफर कर देता है। यदि आप यदि आप एक ब्लैंक पेज पर या टेक्स्ट के लास्ट में page break का यूज करेंगे, आप देख सकते हैं हमारी फाइल पर अब एक ही पेज है, हमने अंडू कर दिया है। एक पेज पर हमने पांच पैराग्राफ टाइप करे हैं। यदि हम कर्सर को लास्ट में रखते हैं और कंट्रोल एंटर करते हैं तो भी हमारा page break होता है, बट अब जो हमारा नेक्स्ट पेज आएगा वह हमारी फाइल में ब्लैंक पेज होगा, क्योंकि हमने कोई टेक्स्ट पर कर्सर को सेट नहीं किया था। आप टेक्स्ट के साथ page break का यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप ब्लैंक पेज पर भी page break ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अभी हमने पहला break समझा जो कि होता है page break. अब हम दूसरा break समझने वाले हैं जो कि है कॉलम break. कॉलम break मतलब यदि आपने अपनी फाइल में कॉलम क्रिएट करे हैं, कॉलम कैसे क्रिएट किए जाते हैं यह हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में सीखा था। यदि आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आपको लेआउट टैब में कॉलम ऑप्शन दिया जाता है, जहां से आप अपने पेज में मल्टीपल कॉलम बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने अपने फाइल में दो कॉलम बना दिए।
अब देख सकते हैं आप हमारी फाइल में जो पेज है वह दो कॉलम में डिवाइड हो गया है। यदि हमारा कर्सर फर्स्ट कॉलम पर है, लेफ्ट कॉलम पर है और हम राइट कॉलम में जाना चाहते हैं तो हमारा कर्सर राइट कॉलम में ट्रांसफर नहीं होता है डायरेक्ट। आपका जब तक लेफ्ट कॉलम पूरा फिल नहीं हो जाता है तब तक आपका कर्सर राइट कॉलम में ट्रांसफर नहीं हो सकता है। बट यदि आप चाहते हैं अपने कर्सर को राइट वाले कॉलम में ट्रांसफर करना है तो आप ब्रेक ऑप्शन के अंदर से यूज कर सकते हैं कॉलम ब्रेक ऑप्शन का। कॉलम ब्रेक, आप जैसे ही कॉलम को ब्रेक करेंगे आप देख सकते हैं हमारा कर्सर नेक्स्ट कॉलम पर ट्रांसफर हो गया है। यदि आपने अपनी फाइल में अपने पेज पर मल्टीपल कॉलम क्रिएट करे हैं तो आपका cursor by default first column पर होता है, और यदि आप डायरेक्ट सेकंड कॉलम पर जाना चाहते हैं तो आपका कर्सर डायरेक्ट सेकंड कॉलम पर ट्रांसफर नहीं होगा। यदि आप कर्सर को सेकंड कॉलम ले जाना चाहते हैं तो पहले आप अपने कर्सर को सेट करें, लेआउट टैब में जाएं, ब्रेक ऑप्शन में जाएं और यहां से यूज करें कॉलम ब्रेक का। कॉलम ब्रेक करने से आपका जहां पर भी कर्सर होगा वहां से आपका टेक्स्ट नेक्स्ट कॉलम में ट्रांसफर हो जाता है। यह होता है कॉलम ब्रेक। page ब्रेक मतलब एक पेज की इंफॉर्मेशन को ब्रेक करके दूसरे पेज पर भेजना, और कॉलम ब्रेक मतलब एक कॉलम की इंफॉर्मेशन को ब्रेक करके दूसरे कॉलम पर भेज देना, ट्रांसफर कर देना। अभी हमने ब्रेक ऑप्शन में से दो ऑप्शन को समझा। अब हम समझने वाले हैं थर्ड ऑप्शन टेक्स्ट रैपिंग को। टेक्स्ट रैपिंग को टेक्स्ट रैपिंग मतलब यदि आप अपने टेक्स्ट की किसी लाइन को ब्रेक करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारी ये लास्ट वाली लाइन है, इस लाइन को हम एंटर की से दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं एंटर की से। बट यदि हम चाहते हैं हमें अपनी लाइन को विदाउट एंटर की प्रेस करे मल्टीपल पार्ट में या दो पार्ट में डिवाइड करना है, टू पार्ट में डिवाइड करना है, तो हम यूज कर सकते हैं ब्रेक के अंदर से टेक्स्ट रैपिंग का। आप देख सकते हैं हमारा कर्सर जिस लाइन पर था वह लाइन दो भागों में डिवाइड हो गई है। टेक्स्ट रैपिंग का मतलब क्या है, आप एक लाइन को ब्रेक कर सकते हैं। यदि आपके पास टेक्स्ट की कोई एक लाइन है और उस लाइन को आप दो भागों में बांटना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन का। पेज ब्रेक मतलब पेज को ब्रेक कर देता है, कॉलम ब्रेक मतलब कॉलम को ब्रेक कर देता है, और टेक्स्ट रैपिंग से आप एक लाइन को ब्रेक कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपके टेक्स्ट के साथ कोई इमेज इंसर्ट की जाती है, टेक्स्ट के साथ यदि आप कोई इमेज इंसर्ट करते हो तो उस इमेज को टेक्स्ट के साथ फिट करने के लिए भी टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन का यूज किया जाता है। हम अपने आने वाले वीडियोस में इमेज को टेक्स्ट के साथ सेट करना सीखेंगे, उसमें भी हम टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अभी हमने पेज ब्रेक वाले सेक्शन से तीनों ऑप्शन को समझा।
page break का मतलब क्या है? एक पेज की इंफॉर्मेशन को break करके दूसरे पेज पर भेज देना। कॉलम break का मतलब क्या है? एक कॉलम की इंफॉर्मेशन को दूसरे कॉलम पर ट्रांसफर कर देना। और टेक्स्ट रैपिंग से आप एक लाइन को break कर सकते हो, साथ ही साथ किसी इमेज को टेक्स्ट के साथ फिट कर सकते हो। यह था page break. अब हम देखने वाले हैं section break, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यदि आप MS Word डॉक्यूमेंट में अलग अलग स्टाइल, अलग अलग पेज बॉर्डर, अलग अलग हेडर फुटर सेट करना चाहते हो तो आपको अपने डॉक्यूमेंट में सेक्शन क्रिएट करने होते हैं। और सेक्शन आप चार प्रकार से क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट पेज पर नया सेक्शन, कंटिन्यूअस पेज पर सेक्शन, इवन पेज पर सेक्शन या फिर ऑड पेज पर सेक्शन। तो सेक्शन क्या होता है समझते हैं। अभी हमारी फाइल में एक पेज है, हमने अंडू कर दिया है, हमारी फाइल में एक पेज है और हम पहले पेज पर ही हैं। यदि हम अपनी फाइल में अलग अलग सेक्शन अलग अलग पेज पर बनाना चाहते हैं तो हम section break के अंदर नेक्स्ट पेज वाले ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। मतलब हमें एक सेक्शन पहले पेज पर बनाना है, दूसरा सेक्शन दूसरे पेज पर बनाना है, तीसरा सेक्शन तीसरे पेज पर बनाना है। आपके जितने सेक्शन होंगे हर सेक्शन पर आप अलग अलग स्टाइल यूज कर सकते हो। एक सेक्शन में मल्टीपल पेज भी हो सकते हैं। मतलब हमने एक सेक्शन बनाया जिसमें पेज नंबर थ्री से लेकर पेज नंबर सिक्स तक एक ही सेक्शन यूज किया है। तो एक सेक्शन में एक पेज भी हो सकता है और मल्टीपल पेजेस भी हो सकते हैं। अभी हम अपने पहले पेज पर एक सेक्शन बनाने वाले हैं। तो हमने कर्सर को टेक्स्ट के स्टार्टिंग में सेट किया, हम लेआउट टैब में गए, ब्रेक्स ऑप्शन में गए, section break में हमने सेलेक्ट किया नेक्स्ट पेज। जैसे ही हमने नेक्स्ट पेज सेलेक्ट किया, हमारे फर्स्ट पेज की इंफॉर्मेशन को सेकंड पेज पर मतलब नेक्स्ट पेज पर ट्रांसफर कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि हमने अपने टेक्स्ट के स्टार्टिंग में कर्सर को सेट किया था। अब हुआ क्या है, हमारे डॉक्यूमेंट में जो पहला पेज है इस पर एक पहला सेक्शन क्रिएट हो गया है और दूसरे पेज पर एक अलग सेक्शन क्रिएट हो गया है। यदि अब हम अपने पहले पेज पर पेज की बॉर्डर अप्लाई करते हैं, पेज की बॉर्डर अप्लाई करते हैं, हेडर फुटर अप्लाई करते हैं, तो हमसे पूछा जाता है कि बॉर्डर को कहां अप्लाई करना है। अभी हम जो बॉर्डर अप्लाई कर रहे हैं वह बाय डिफॉल्ट होल डॉक्यूमेंट पर, मतलब सभी पेजेस पर अप्लाई होगी। लेकिन यदि हम बॉर्डर अपने एक सेक्शन पर अप्लाई करना चाहते हैं तो हम यूज करेंगे दिस सेक्शन और ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं जो बॉर्डर अप्लाई हुई है वह केवल हमारे फर्स्ट पेज पर अप्लाई हुई है, सेकंड पेज पर अप्लाई नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि हमने दोनों पेज के सेक्शन कैसे कर दिए, अलग अलग कर दिए। पहला सेक्शन हमारा फर्स्ट पेज पर है और दूसरा सेक्शन हमारा सेकंड पेज पर है। इसी प्रकार से यदि हम अपने दूसरे पेज पर एक अलग पेज बॉर्डर यूज करना चाहते हैं तो हम यहां पर सेलेक्ट करेंगे दिस सेक्शन, ओके करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे दोनों पेज में अलग अलग पेज बॉर्डर यूज की जा सकती है। क्यों? क्योंकि हमने अपने पेजेस में सेक्शन क्रिएट करे हैं, हमारे दोनों पेज अलग अलग सेक्शन में हैं, इसीलिए हम दोनों सेक्शन पर अलग अलग पेज बॉर्डर भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप अलग अलग हेडर फुटर भी यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप अलग अलग वाटर मार्क भी हर पेज पर यूज कर सकते हैं। तो यह पहला section break होता है जो कि है हमारा next page. Next page section create करने से क्या होगा, आपका जो नया सेक्शन क्रिएट होगा वह नए पेज पर क्रिएट होगा। सेकंड section break होता है कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस मतलब आप सेम पेज पर यदि दूसरा सेक्शन बनाना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं कंटिन्यूअस ऑप्शन का। कंटिन्यूअस ऑप्शन का मतलब क्या है, आपके एक ही पेज पर आप मल्टीपल सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने कर्सर को थर्ड पैराग्राफ के स्टार्टिंग में रखा, Break Option में गए, यहां से हमने सेलेक्ट किया कंटिन्यूअस, तो हमारा सेम पेज पर एक सेक्शन क्रिएट हो गया है। बट हम यदि देखना चाहते हैं कि सेक्शन क्रिएट हुआ है या नहीं, तो आपको होम टैब पर जाना है और यहां से पैराग्राफ सिंबल को ऑन कर देना है। आप देख सकते हैं जहां जहां हमारे पैराग्राफ फिनिश हुए हैं वहां पैराग्राफ सिंबल आ गया है। साथ ही साथ हमने जहां सेक्शन को break किया था, जहां हमने सेक्शन को break किया था वहां पे हमें दिखाया जा रहा है कि यहां पर आपने एक सेक्शन बनाया है जो कि कंटिन्यूअस सेक्शन है। इसी प्रकार से यदि हम एक और सेक्शन क्रिएट करते हैं, हम लेआउट टैब में गए, break में गए, यहां से हमने एक और सेक्शन बना दिया कंटिन्यूअस, तो आप देख सकते हैं हमारे पेज पर अब तीन सेक्शन हो गए। यह फर्स्ट सेक्शन होगा, यह सेकंड सेक्शन होगा और यह थर्ड सेक्शन होगा। अब आप अपने हर सेक्शन में अलग-अलग मार्जिन सेट कर सकते हैं, अलग-अलग इंडेंट सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने थर्ड सेक्शन को सिलेक्ट किया है और यहां से हम इस सेक्शन का जो लेफ्ट मार्जिन है उसको इंक्रीज करने वाले हैं। तो हमने अपने एक सेक्शन के टेक्स्ट को सिलेक्ट किया और लेफ्ट मार्जिन को इंक्रीज कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो मार्जिन इंक्रीज हुआ है वह केवल उसी सेक्शन का हुआ है जो सेक्शन हमने सेलेक्ट किया था। एक ही पेज पर अलग-अलग सेक्शन बनाने से फायदा क्या हुआ, हम हर सेक्शन के टेक्स्ट पर अलग-अलग स्टाइल, अलग-अलग मार्जिन भी अप्लाई कर सकते हैं। यह कहलाता है कंटिन्यूअस सेक्शन। कंटिन्यूअस सेक्शन मतलब एक ही पेज पर आप अलग-अलग सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। जब आप इस डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकालेंगे तो यह section break जो आपको दिखाया जा रहा है यह प्रिंट नहीं होता है, आपको प्रिंट प्रीव्यू में भी दिखाया नहीं जाएगा। तो यदि आप सेक्शन देखना चाहते हैं कहां कहां आपने break करे हैं, तो आप होम टैब से पैराग्राफ ऑप्शन को ऑन कर दीजिए, पैराग्राफ सिंबल को ऑन कर दीजिए। तो एक ही पेज पर यदि आप अलग-अलग सेक्शन बनाना चाहते हैं तो उसके लिए होता है section break में कंटिन्यूअस। हमने दो प्रकार के सेक्शन बनाना सीखा, नेक्स्ट पेज वाला सेक्शन और कंटिन्यूअस पेज वाला सेक्शन। अब हम नेक्स्ट section break को देखते हैं जो कि है हमारा इवन page.
इवन पेज मतलब अब जो सेक्शन बनेगा वह केवल उन्हीं पेजेस पर बनेगा जिनका नंबर इवन होगा, मतलब टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, जो हमारी सम संख्याएँ होंगी उन्हीं नंबर के पेज पर यदि हम कोई सेक्शन बनाना चाहते हैं तो हम यूज करेंगे इवन पेज वाला सेक्शन। अभी हम अपने डॉक्यूमेंट के फर्स्ट पेज पर हैं, फर्स्ट पेज पर हैं। यदि हम यहां पर कर्सर को सेट करते हैं टेक्स्ट के पहले, लेआउट टैब में जाते हैं, ब्रेक ऑप्शन में जाते हैं, यहां से सेक्शन ब्रेक करते हैं इवन पेज, तो हमारा टेक्स्ट ऑटोमेटिक सेकंड पेज पर ट्रांसफर हो गया है, क्योंकि जो पहला इवन पेज है वह कौन सा होगा, सेकंड टू नंबर का है। अब यदि हम अपने डॉक्यूमेंट पर कर्सर को सेट करते हैं, लेआउट टैब में जाते हैं, ब्रेक में जाते हैं, सेक्शन ब्रेक में सिलेक्ट करते हैं इवन पेज, तो अभी हम सेकंड पेज पर हैं। जैसे ही हम इवन पेज को सिलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट सेक्शन क्रिएट हुआ वो किस पेज पर हुआ, पेज नंबर फोर पर। तो डायरेक्ट हमारा सेक्शन पहले पेज नंबर टू पर बनेगा, फिर अगला सेक्शन कहां बनेगा, पेज नंबर फोर पर। यदि हम एक बार और इवन सेक्शन ब्रेक को चलाते हैं तो अब जो नया सेक्शन बनेगा वो कहां बनेगा, पेज नंबर सिक्स पर बनेगा। तो यदि आप इवन नंबर ऑफ पेजेस पर सेक्शन बनाना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं even section break, even page section break. हमने सेक्शन ब्रेक में तीन ब्रेक को समझा, पहला ब्रेक समझा नेक्स्ट पेज, दूसरा समझा कंटिन्यूअस पेज, तीसरा समझा इवन पेज। यहां पर एक लास्ट सेक्शन ब्रेक और होता है ऑड पेज। ऑड पेज मतलब विषम संख्याओं वाले पेज। यदि आप पहले पेज पर सेक्शन बनाना चाहते हो, फिर तीसरे पेज पर सेक्शन बनाना चाहते हो, फिर पांचवें पेज पर सेक्शन बनाना चाहते हो, तो आप यूज कर सकते हो ऑड पेज। फॉर एग्जाम्पल हमने टेक्स्ट में थर्ड पैराग्राफ पर कर्सर को सेट किया, हम ब्रेक ऑप्शन में गए और यहां से हम सेलेक्ट करने वाले हैं ऑड पेज। अभी हमारा कर्सर फर्स्ट पेज पर है, जैसे ही हम ऑड पेज को सिलेक्ट करते हैं आप देख सकते हैं जहां हमारा कर्सर सेट था वहां से हमारा टेक्स्ट किस पेज पर आ गया है, पेज नंबर थ्री पर आ गया है, क्योंकि हमने कौन सा सेक्शन ब्रेक चलाया, ऑड पेज सेक्शन ब्रेक। मतलब हमारा जो सेक्शन क्रिएट होगा वह फर्स्ट पेज पर होगा, उसके बाद थर्ड पेज पर होगा। यदि हम एक बार और ऑड पेज सेक्शन ब्रेक करते हैं तो हमारा टेक्स्ट पेज नंबर फिफ्थ पर ट्रांसफर हो जाता है। मतलब हमारा जो अगला सेक्शन बना है वो किस पेज पर बना होगा, पेज नंबर फाइव पर। तो इस प्रकार से आप अपने डॉक्यूमेंट के सभी पेजेस को मैनेज कर सकते हो, टेक्स्ट को मैनेज कर सकते हो किस ऑप्शन के द्वारा, ब्रेक ऑप्शन के द्वारा। और ब्रेक भी दो प्रकार का है, पेज ब्रेक और सेक्शन ब्रेक। पेज ब्रेक में तीन ऑप्शन है, पेज, कॉलम और टेक्स्ट रैपिंग।
section break में चार ऑप्शन है, next page, continuous page, even page और ऑड page. Section option आपको आपके डॉक्यूमेंट में अलग अलग स्टाइल, अलग अलग फॉर्मेटिंग, अलग अलग बॉर्डर सेट करने की service Provide करता है। तो आप सभी प्रकार के Break Option को प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।